हरियों, क्रियात्मक योग में हम पवत उटासन सीरीज के कुछ अभ्यासों से आरभ करने जा रहे हैं इन अभ्यासों से आपके शरीर के प्रती जागरुपता में रुथी होगी सभी प्रमुख जोडों एवं मान्स प्रिशियों को लचीला और शप्तिशाली बनाने में ये अभ्यास सहयोगी होंगे साथ ही स्वास्ते संबंदी अनेक समस्याओं के नेरा करण में साहयग होंगे पवन उक्तासन ऐसे आसनों का समों है जो हमारे शरीर और मन के समस्प पवरोधों को दूर करता है जो गलत जीवन शरी या मानसिक भावनात्मक कार्णों से भी हो सकते है तो हम शुरू करें सबसे पहले आखे बंद करें शरीर सीधा और ओम से हम शुरूआत करेंगे गेहरी स्वास हरें आई दो सेंटर में लाल रंग के ओम का ध्यान कीजिए और हम तीन बार ओम कहेंगे और हम शुरूआत करेंगे से तो में से नान कीजिए और हम शुरूआत करेंगे ओम ऑड़ गंगे अब हम प्रतम अभ्यास करेंगे इसमें प्रारम्धी की स्थती इस तरह होगी पैर सीधे सामने की और पैले के रहेंगे हाथ साइडवेज या तीछे की और बैक स्ट्रेट अब पैरों की उंगलियों से हम शुरुआत करेंगे उंगलियों का ध्यान करें आंके बंद सांस लेते वे उंगलियों को पाओ के उंगलियों को अपनी ओर खीचें सांस धीरे धीरे लेते वे सांसों के साथ उंगलियों के मूव्मेंट को सिकुरुनाइस कीचें धीरे धीरे सांस छोड़ते वे नीचे की और सांस लेते हुए उपर छोड़ते हुए नीचे उपर लेना नीचे छोड़ना रिलाक्स अब दूसरा अभ्यास है एंकल जॉइंट के पास से अपने खीचिये सांस लेते हुए सांस छोड़ते हुए नीचे विडाउट स्ट्रेट धीरे धीरे सांस लेते हुए उपर जहां आपको तनाव मिले वहाँ पर आपको रूप जाना है सांस छोड़ते हुए नीचे लेते हुए उपर छोड़ते हुए नीचे विलाक्स अब दोनों पैरों के थोड़ा सा फैलाएं इतना फैलाना है कि साइड वेज छुगाने पर अंगुठेट यूद्से से मिले यहां से आपको अंकल जॉइंट के पास से गोल घुमाना है दीरे-दीरे सांस लेते वे अपनी और खीजे और धीरे-दीरे सांस छोड़ते वे गुण गुमाते वे वापस अमठेक दुस्य से मिलें सा कुशिश कीजिए सांस लेते वे उपर छोड़ते वे निजे सांस लेते वे वे वापस अमठेक दुस्य से मिलें फिर लेते वे उपर गुण गुमाते वे सांस धीरे-धीरे छोड़ते वे वापस अमठेक दुस्य से मिलें इसे को नीचे से उपर क्यों सांस लेते वे उपर छोड़ते वे नीचे उपर लेना ले उपर सांस लेड़ते वे उपर कियों सांस ले जाओ रफ छूब रिलाक्स थोगते शांत रहें पाउंके उंगलियों के जॉइंट्स एंकल जॉइंट में इफेक्ट को फील कीजिए अगले एपिसोड में नए अप्यासो के सार्फर से मिलते हैं है यूँ